नमस्कार। मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। वे 26 तारीख को अपना कार्यभार संभालेंगे, लेकिन उनकी चुनौतियाँ उसके पहले ही शुरू हो गई हैं। उनका जिस तरह से उनको लेकर के प्रतिक्रिया है भारतीय जनता पार्टी की और सोशल मीडिया में जिस तरह के सवाल उठ रहे हैं, उससे ऐसा लग रहा है कि उनके लिए कांग्रेस अध्यक्ष का पद या अध्यक्ष पद पर काम करना बहुत आसान नहीं होगा। एक तरह से कह सकते हैं कि कांटों का ताज उनके सिर पर रखा गया है। उनको वो सारे काम करने हैं जिनकी वजह से पिछले आठ साल से कांग्रेस पार्टी चुनाव हार रही है या कांग्रेस पार्टी में विभाजन हो रहा है, नेता पार्टी छोड़ करके जा रहे हैं, कांग्रेस में इनर कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ रहे हैं, गुटबाजी हो रही है, ग्रुप्स बन रहे हैं। इन इन तमाम चीज़ों को या जो आंतरिक सुधार होने हैं कांग्रेस पार्टी में वो रुके हुए हैं, इन सबको करने का जिम्मा मल्लिकार्जुन खड़गे के ऊपर है। जिन चीज़ों के लिए अभी तक Sonia Gandhi को कुछ लिमिटेड लोग कह रहे थे या जी तेईस का एक ग्रुप कह रहा था, वो सारे काम मल्लिकार्जुन खड़गे से उम्मीद की जा रही है कि वो सारे काम मल्लिकार्जुन खड़गे करेंगे। और देश के तमाम लोग जो न्यूट्रल हैं, तटस्थ हैं, जिनको राजनीति से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है, वो भी ये उम्मीद कर रहे हैं कि मल्लिकार्जुन खड़गे वो तमाम बदलाव करेंगे। मल्लिकार्जुन खड़गे के सामने कई चुनौतियाँ हैं, जिनमें चार पाँच बड़ी चुनौतियाँ हैं जिनके बारे में हम अभी बारी बारी से बात करेंगे। उनकी सबसे बड़ी चुनौती यह है कि अपने को एक स्वतंत्र अध्यक्ष के तौर पर स्थापित करना, साबित करना, यह दिखाना कि वो रबर स्टैंप नहीं है या रिमोट कंट्रोल्ड अध्यक्ष नहीं है। उनके ऊपर जो सबसे पहला हमला हुआ है, जो पहला आरोप लगा है, वो यही है कि वो रिमोट कंट्रोल्ड अध्यक्ष होंगे। कई लोगों ने ट्वीट किया और ट्वीट करके ये भी कहा कि 10 साल तक रिमोट कंट्रोल से प्रधानमंत्री चलाया गया था, मनमोहन सिंह का रेफरेंस देते हुए कहा गया, और अब रिमोट कंट्रोल से कांग्रेस अध्यक्ष चलेंगे। तो इस आलोचना का जवाब देना है मल्लिकार्जुन खड़गे को अपने काम से, अपने आचरण से, अपने व्यवहार से। यह सबसे बड़ी चुनौती होगी। हालाँकि उनके पक्ष में कांग्रेस पार्टी का IT cell उतर गया है और जो कुछ इंडिपेंडेंट फ्रीलांस जर्नलिस्ट और फ्रीलांस जो मर्सनरीज हैं वो भी उतर गए हैं। सोशल मीडिया पर ये ये ट्रेंड चल रहा है, एक तरफ रिमोट वाले खड़गे तो दूसरी तरफ चाबी वाले नड्डा। ये काफी, ये बल्कि चाबी वाले नड्डा ज्यादा ट्रेंड कर रहा है। ट्विटर पर नंबर एक ट्रेंड, नंबर टू ट्रेंड यही है चाबी वाले नड्डा का। यानी जितनी चाबी भरी जाती है Narendra Modi और Amit Shah की तरफ से, उतना ही नड्डा चलते हैं। ये ये आलोचना इस जवाब में हो रही है कि रिमोट कंट्रोल से सोनिया और राहुल मल्लिकार्जुन खड़गे को चलाएँगे। तो कांग्रेस अपनी तरफ से डिफेंड कर रही है इसको, लेकिन ये पर्याप्त नहीं है। खड़गे को अपने आचरण से, अपने व्यवहार से, अपनी राजनीति से इस बात को साबित करना होगा कि वो एक हद तक तटस्थ, एक हद तक स्वतंत्र अध्यक्ष हैं। वो सिर्फ रबर स्टैंप नहीं है। वो निश्चित रूप से Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के अनुभव का लाभ लेंगे, उनके हिसाब से काम करेंगे, उनके फैसलों को भी लागू करेंगे, लेकिन ये न हो कि वो पूरी तरह से कठपुतली हैं।
उनका अपना अनुभव पचपन साल का है और इस नाते उम्मीद की जाती है कि वो संगठन को कायदे से चलाएँगे, अपनी तरफ से, अपनी तरह से चलाएँगे, लेकिन उनको अपने आचरण से, अपने व्यवहार से ये मैसेज देना होगा। Sonia Gandhi और Rahul Gandhi ने अपनी तरफ से तो मैसेज बनवा दिया है। उनके अध्यक्ष बनने के बाद वो चाहते थे कि वो दस जनपथ जाकर के Sonia Gandhi का आभार जताएँ, लेकिन Sonia Gandhi ने उनको मैसेज किया कि वो खुद उनके घर आ रही हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने समय मांगा Sonia Gandhi के यहाँ दस जनपथ में आने का, तो Sonia Gandhi और Priyanka gandhi के तरफ से कहा गया कि वो दोनों उनके दस राजाजी मार्ग पर आएँगे और उन दोनों ने, सोनिया और Priyanka gandhi ने उनके आवास पर जाकर के दस राजाजी मार्ग पर जाकर के उनको बधाई दी और शुभकामना दी। ये एक अध्यक्ष का जो प्रोटोकॉल होता है, जो सम्मान होता है, जो गरिमा होती है, उसका निर्वहन किया Sonia Gandhi और प्रियंका गांधी वाड्रा ने। इसके पहले एक ही मौका ऐसा आया है जब Sonia Gandhi खुद से चल के किसी कांग्रेसी नेता के घर गई। जब कोल घोटाले में मनमोहन सिंह को समन किया गया था, तब उनके प्रति, उनके साथ एकजुटता दिखाने, उनके प्रति समर्थन दिखाने के लिए Sonia Gandhi उनके घर गई थी। तो एक बड़ा मैसेज Sonia Gandhi ने दिया और उधर अपनी भारत जोड़ो यात्रा में Rahul Gandhi ने भी एक मैसेज दिया। जब उनसे पूछा गया कि आगे उनकी क्या भूमिका होगी, तो उन्होंने कहा कि मेरी भूमिका अब पार्टी के नए अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी तय करेंगे। राहुल ने कहा कि खड़गे सुप्रीम लीडर हैं पार्टी के, क्योंकि वो पार्टी के अध्यक्ष हैं, वही तय करेंगे कि किस नेता की क्या भूमिका होगी। तो ये पर्याप्त मैसेज दिया है गांधी नेहरू परिवार ने कि हमारा, हमारी तरफ से वो सर्वोच्च नेता है, लेकिन उनको अपने आचरण से ये साबित करना होगा। वो कितने स्वतंत्र फैसले लेते हैं, कितने ऑब्जेक्टिव फैसले लेते हैं, इन सब पर भी वो ये निर्भर करेगा। सब जानते हैं मनमोहन सिंह को चाहे जितना भी रिमोट कंट्रोल प्राइम मिनिस्टर कहा जाए, उन्होंने कई बड़े फैसले अपनी अपनी मर्जी से किए थे, अपने पसंद से किए थे और अपनी प्रतिबद्धता में किए थे। तो उस तरह का, उस तरह की चीज एक मल्लिकार्जुन खड़गे को भी दिखानी होगी। ये उनकी सबसे पहली और बड़ी चुनौती है। जो दूसरी चुनौती है वो संगठन के सुधारों की है। कांग्रेस संगठन में ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के रिफॉर्म्स को लेकर के है, उसके इलेक्शंस को लेकर के है। उसी से पता चलेगा कि वो कितने इंडिपेंडेंट है। जो सबसे पहली बात आएगी वो कांग्रेस कार्य समिति की, यानी सीडब्ल्यूसी के चुनाव की आएगी। सी कांग्रेस के संविधान के मुताबिक सीडब्ल्यूसी के तेईस सदस्य होते हैं, जिनमें से बारह का चुनाव होता है। तो वो आमतौर पर ऐसा होता है कि कि पूरी पार्टी के तरफ से, संगठन की तरफ से या सीडब्ल्यूसी जो होती है उसकी तरफ से अधिकृत कर दिया जाता है कांग्रेस अध्यक्ष को कि वो नॉमिनेट करें। चुनाव नहीं होता है। बहुत कम मौके आए हैं जब सीडब्ल्यूसी का चुनाव हुआ है कांग्रेस में। चूँकि एक बार चुनाव हुआ था नरसिंह राव के समय, लेकिन उसको भंग कर दिया गया क्योंकि कई बड़े नेता जो राव के विरोधी माने जाते थे या उनको चुनौती की, उनकी, उनके लिए चुनौती की तरह थे, जिसमें शरद पवार भी थे, वो सब लोग चुनाव जीत गए थे, अर्जुन सिंह भी थे, तो वो सब लोग चुनाव जीते थे। तो उस, उस कमेटी को भंग कर दिया था नरसिंह राव ने और उसके बाद सबको नॉमिनेट किया गया था। और तब कहा गया था कि इसमें पर्याप्त संख्या में दलित, अल्पसंख्यक, पिछड़े या महिलाओं की भागीदारी नहीं है। हालाँकि उसके लिए सीडब्ल्यूसी में अलग प्रोविजन है कि बारह लोगों का चुनाव होगा और ग्यारह लोग नॉमिनेट किए जाएँगे। तो नॉमिनेशन का प्रोविजन इसलिए है ताकि जो, जो वर्ग, जिस वर्ग के लोग न चुने जा सके उनको जगह मिले।
कांग्रेस में यह परंपरा चल निकली है कि सारे सदस्य नॉमिनेट होते हैं। तो अब देखना है जो जी ट्वेंटी थ्री ने कहा था और जिसके एक सदस्य शशि थरूर खड़गे के खिलाफ चुनाव लड़े थे, वो समूह कितना दबाव डालता है और उनकी बातों पर कितना अमल होता है। बारह सदस्यों का चुनाव होता है या नहीं होता है, और नॉमिनेशन होता है तो वो किस तरह का नॉमिनेशन होता है। ये जो ये सीडब्ल्यूसी के तेईस सदस्य चुने जाएँगे वो एक बड़ी, वो बड़ा मार्क होगा, एक, एक बड़ी चीज होगी जिससे पता चलेगा कि खड़गे कितने इंडिपेंडेंट है। दूसरी चीज है कि पार्लियामेंट्री बोर्ड बनती है या नहीं। कांग्रेस पार्टी में जी ट्वेंटी थ्री जो था उसने एक चिट्ठी लिखी थी और पार्लियामेंट्री बोर्ड बनाने की बात की थी, जो कि अभी नहीं है कांग्रेस पार्टी में। सेंट्रल इलेक्शन कमेटी के लोग कैसे नॉमिनेट होते हैं और कौन लोग आते हैं, उसमें कित-, मल्लिकार्जुन खड़गे की कितनी बात मानी जाती है, इससे भी यह तय होगा कि वो कितने इंडिपेंडेंट है। जो दूसरी चुनौ-, मतलब जो दूसरी चुनौती है वो ये है संगठन के चुनावों की और नॉमिनेशन की। अब उसके बाद जो तीसरी चुनौती है, जो, जो सारी चुनौतियों से बड़ी चुनौती है, वो चुनाव जिताने की है। अगर ये कांग्रेस पार्टी में सारी गड़बड़ियाँ तब से शुरू हुई हैं जब से कांग्रेस चुनाव हारने लगी है। जब तक कांग्रेस जीत रही थी तब तक कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं था, कोई गुटबाजी नहीं थी, सर्वोच्च नेता के लिए कोई चुनौती नहीं थी, कोई पार्टी नहीं छोड़ रहा था। जैसे कांग्रेस पार्टी चुनाव हारने लगी वैसे ही भगदड़ मच गई। एक चुनाव थोड़े समय तक तो लोगों ने वेट किया, इंतजार किया कि क्या पता फिर सत्ता आ जाए। जब लगा कि सत्ता नहीं आ रही है तो टूट फूट शुरू हुई। तो मल्लिकार्जुन खड़गे के सामने एक बड़ी चुनौती होगी चुनाव जिताने की। हालाँकि अभी तो ये लग रहा है जिस तरह से Rahul Gandhi जब पिछली बार अध्यक्ष बने थे, आज से ठीक पांच साल पहले वो भी अध्यक्ष बने थे, दिसंबर 2017 में उन्होंने कमान संभाली थी और उनका स्वागत दो राज्यों में चुनाव हारने से हुआ था। तब कांग्रेस हिमाचल प्रदेश और गुजरात के चुनाव हारी थी और उसी समय Rahul Gandhi ने कांग्रेस अध्यक्ष का पद संभाला था। तो मल्लिकार्जुन खड़गे को भी ऐसा झटका लग सकता है। हालाँकि कांग्रेस अभी हिमाचल प्रदेश में अपनी जीत को लेकर के आश्वस्त है, उसके उम्मीद है कि वो जीतेगी। गुजरात में कोई उम्मीद नहीं है। तो किस तरह के नतीजे के साथ इनका स्वागत होता है ये देखने की बात होगी। वो अभी दिसंबर में, 8 दिसंबर को जब नतीजे आएँगे तब पता चलेंगे। उसके बाद अपने इनके गृह प्रदेश में चुनाव है खड़गे के, वहाँ कांग्रेस पार्टी अगर जीतती है, कांग्रेस की सरकार बनती है, तो ये तय माने कि खड़गे की मोरल अथॉरिटी बहुत मजबूत होगी, उनका खूंटा गड़ेगा और फिर वो एक स्वतंत्र फैसले लेने में सक्षम हो पाएँगे। हालाँकि कर्नाटक से पहले पूर्वोत्तर के दो राज्यों में चुनाव है और उसके बाद कई राज्यों में चुनाव है, तेलंगाना में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, इन तमाम राज्यों में चुनाव कांग्रेस जीतती है नहीं, ये खड़गे की बड़ी परीक्षा होगी। और अगर वो चुनाव जिताते हैं और कांग्रेस जिस तरह से अभी दो राज्यों में है उसकी सरकार दो से ज्यादा राज्यों में बन, बनती है, तो इससे खड़गे की अथॉरिटी मजबूत होगी।
चौथी चुनौती है पार्टी के भीतर जो जनरेशनल गैप है, जो पीढ़ीगत फर्क है, उसको दूर करने का। पार्टी में पुराने वर्सेस नए का बहुत विवाद चलता है, पुरानी टीम वर्सेस Rahul Gandhi की नई टीम, और इस विवाद में कांग्रेस पार्टी को बड़ा नुकसान होता है। उस उस गैप को, उस दूरी को भरने में कितने कामयाब होते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। वो खुद 80 साल के हैं, लेकिन उन्होंने नए लोगों के साथ राजनीति की है, उन्होंने Rahul Gandhi की कमान में भी राजनीति की है। तो उनके उन, उनके सामने एक बड़ी चुनौती भी है और एक बड़ी जिम्मेदारी भी है कि जो Rahul Gandhi के नए लोगों की टीम है और जो Sonia Gandhi के लोगों की टीम है या कांग्रेस के जो पुराने लोग हैं, उनके बीच तालमेल बनाते हुए वो कैसे संगठन को आगे ले जाते हैं। उसके बाद पांचवी जो चुनौती है वो है कि कांग्रेस को पुराने तरह की राजनीति से निकाल करके नए तरह की राजनीति के रास्ते पर ले आना, जिस तरह की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती है। कांग्रेस के सामने बड़ी चुनौती भारतीय जनता पार्टी के तरह की राजनीति का है और उस राजनीति का जवाब देने के लिए खड़गे किस तरह का रास्ता चुनते हैं, किस तरह से संघर्ष करते हैं, वो सड़क पर उतर के संघर्ष करते हैं, सोशल मीडिया में लड़ाई लड़ी जाती है, नैरेटिव बनाने का काम कैसे होता है, इसके लिए भी ये इस पर निर्भर करेगा कि वो अपनी टीम कैसे बनाते हैं और कैसे जो है कांग्रेस की छवि छवि जो है कांग्रेस की, उसको बदलते हैं, उसको उसकी नई छवि डालते हैं, वो न्यू कांग्रेस बना पाते हैं या नहीं, ये एक पांचवी बड़ी चुनौती होगी। छठी चुनौती पॉलिसीज की है। भारतीय जनता पार्टी की जो पॉलिसी है, नियो लिबरल पॉलिसी है, जो पूंजीवाद की राजनीति है, पूंजीवाद की नीतियां हैं, उसके बरक्स खड़गे किस तरह की नीति लेकर के आते हैं। जब तक वो, जब से वो पिछले 2009 से जब से वो केंद्र की राजनीति कर रहे हैं और 2014 में जब से अपोजिशन में आई है पार्टी, उस समय से, बल्कि 2004 से वो केंद्र की राजनीति कर रहे हैं, लेकिन जब 2014 में कांग्रेस अपोजिशन में आई है, उसके बाद से खड़गे जब अपोजिशन के नेता हुए लोकसभा में और अब राज्यसभा में, तो वो इस नियो लिबरल पॉलिसी का विरोध करते रहे हैं। वो एक तरह से आम आदमी की पार्टी, गरीब की गरीब की बात और पिछड़े की बात, वंचित दलित की बात, ये वो करते रहते हैं। तो वो किस तरह से इस नैरेटिव को BJP के नियो लिबरल पॉलिसीज के सामने रखते हैं, ये देखने की बात होगी। हिंदुत्व के मसले पर BJP कांग्रेस का क्या स्टैंड होता है, BJP के कट्टर हिंदुत्व के मुकाबले क्या कांग्रेस सॉफ्ट हिंदुत्व के साथ जाती है या कुछ दूसरा रास्ता चुनते हैं खड़गे, इसकी ये भी उनके लिए एक बड़ी चुनौती होगी। और आखिरी चुनौती जो है वो विपक्ष की एकता बनाने की है। इसका कुछ अनुभव है मल्लिकार्जुन खड़गे को, वो चूंकि आठ साल से फ्लोर कोऑर्डिनेशन कर रहे हैं दोनों सदनों में नेता के तौर पर, तो वो उनके सामने वो उसको एक उसका लाभ लेकर के वो किस तरह से तमाम विपक्षी पार्टियों को एकजुट करते हैं, कैसे सबको सहमति बनाते हैं कि नेता घोषित किया जाए या नहीं नेता घोषित किया जाए, अपोजिशन का जो मोर्चा बने उसमें कांग्रेस का क्या रोल हो, कोई कांग्रेस के बाहर का चेहरा ले आया जाए, ये ये सारी चीजें तय करानी है उनको। ये सब आदमी मान रहे हैं कि BJP को चुनौती देने के लिए जरूरी है कि कांग्रेस और बाकी सारी जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं, जो गैर भाजपा दल हैं, वो एकजुट आए हों, एक प्लेटफॉर्म पर आए। ये काम, इस काम में मल्लिकार्जुन खड़गे की बड़ी भूमिका होगी और ये उनकी बड़ी चुनौती भी है, बड़ी जिम्मेदारी भी है।
तो ये छह सात चुनौतियां हैं जिनको वो किस तरह से हैंडल करते हैं, वो किस तरह से इस पर आगे बढ़ते हैं, इससे पता चलेगा। और ये सब तात्कालिक है, इनसे पता चलेगा कि अध्यक्ष के तौर पर उनका कार्यकाल कैसा होना है। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।